हेलो फ्रेंड्स, मैं रवि स्वागत करता हूं अपने चैनल रवि Study zone में। तो दोस्तों, ये मेरा बिल्डिंग मटेरियल का क्लास सेकंड है। इसके पहले मैंने एक वीडियो अपलोड किया है, ठीक है। अगर आप लोगों ने नहीं देखा है तो प्लेलिस्ट में जाकर उस वीडियो को देख लीजिए, ठीक है। और ये मेरा क्लास सेकंड है बीएम का। और जो लोग पहली बार विजिट कर रहे हैं हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दें, लाइक कीजिए और दोस्तों से शेयर कीजिए, ठीक है। तो चलिए पढ़ते हैं। तो पिछले वीडियो में मैंने बिल्डिंग स्टोन के बारे में बताया था और मैन्युफैक्चरिंग ऑफ ब्रिक, ब्रिक कैसे बनता है उसका प्रोसेस भी डिस्क्राइब किया था, ठीक है। और आज हम क्लासिफिकेशन ऑफ ब्रिक के बारे में पढ़ेंगे, ठीक है, ईंटों का वर्गीकरण, ठीक है। तो ईंट को मुख्यतः हम तीन से, तीन श्रेणियों में वर्गीकरण कहते हैं। जो पहला आपका होता है फर्स्ट क्लास ब्रिक होता है, दूसरा सेकंड क्लास और तीसरा थर्ड क्लास, ठीक है। और एक होता है आपका जामा ब्रिक फोर्थ, ठीक है। तो चलिए पहला आप देख लीजिए क्या है, फर्स्ट क्लास ब्रिक, ठीक है। तो देखिए जो हमारा फर्स्ट क्लास ब्रिक है, brick are well burn having smooth and even surface with perfect rectangular shape and uniform reddish colour, ठीक है। अब देखिए जो फर्स्ट क्लास ब्रिक होता है वो क्या होता है, आर वेल बर्न, ठीक है, मतलब कि अच्छी तरह से पका होता है, हैविंग स्मूथ सरफेस, उसका सरफेस भी स्मूथ होता है, and even surface with perfect rectangular shape, और जो होता है उसका शेप होता है वो परफेक्ट रेक्टेंगुलर होता है, ठीक है। एंड यूनिफॉर्म रेडिश कलर, मतलब कि रेडिश कलर तो होता ही है, लेकिन यूनिफॉर्म रेडिश कलर मतलब कि कलर जो होता है और ईंट के चारों तरफ सामान्य होता है, ठीक है। तो यही हमारा प्रथम श्रेणी की ईंट कहलाती है, यानी कि फर्स्ट क्लास ऑफ ब्रिक, ठीक है। अब देखिए, this brick should not absorb water more than twenty percent of its of its own dry weight after twenty four hours immersion in water, ठीक है। अब देखिए ये कह रहा है कि जो ईंट है फर्स्ट क्लास ब्रिक है, उसको जब आप पानी में डुबोइएगा और 24 घंटे तक पानी में रहने के बाद जब उसको निकालते हैं तो अपने जो ड्राई वेट होता है ईंट का, जो उस, उस ईंट का जो ड्राई वेट था उस वेट के वो 20% से अधिक पानी अवशोषण ना करें, ठीक है। तो वही हमारी प्रथम श्रेणी की ईंट कहलाती है, ठीक है। कोई दिक्कत यहाँ तक? आगे देखिए, जो फर्स्ट क्लास ब्रिक होता है उसकी मिनिमम क्रशिंग स्ट्रेंथ है ten point five metre, sorry ten, ten point five M N पर मीटर स्क्वायर, ठीक है।
ये क्रशिंग स्ट्रेंथ है या फिर स्ट्रेंथ भी क्वेश्चन में आता है। आगे देखिए सेकंड क्लास ब्रिक के बारे में पढ़ेंगे। तो this brick are slightly over burn, having rough surface and not perfectly rectangular in shape, ठीक है। यह जो ब्रिक है आर स्लाइटली ओवर बर्न यानी कि अधिक पकी होती है, एंड हैविंग रफ सरफेस, और जो इसका सरफेस होता है वो भी रफ होता है, एंड नॉट परफेक्टली रेक्टेंगुलर, और ये अच्छी तरह से रेक्टेंगुलर, परफेक्टली रेक्टेंगुलर नहीं होता है शेप में, ठीक है। और जो एब्जर्वेशन में था वो 22% एब्जॉर्ब करती है, ठीक है। Brick should not absorb water more than 22% of its own drying weight after 24 hours immersion in water, ठीक है। वही सेम कंडीशन अप्लाई करेंगे। तो फर्स्ट क्लास ऑफ ब्रिक में क्या था, वो अपने सूख ड्राई वेट के 20% से अधिक पानी एब्जॉर्ब नहीं करती है। सेकंड क्लास ब्रिक अपने ड्राई वेट के 22% से अधिक पानी अवशोष नहीं करती है, ठीक है, यानी कि एब्जॉर्ब नहीं करती है। अब देखिए थर्ड क्लास ऑफ ब्रिक, ठीक है। तो थर्ड क्लास ऑफ ब्रिक के बारे में क्या लिखा हुआ है, this brick are not properly burn, ये अच्छी तरह से पकी नहीं होती है। Burn brick not absorb water more than 25% of its own dry weight, ठीक है। ये क्या करती है, 25% से ज़्यादा पानी, सॉरी अपने ड्राई वेट का 24% से अधिक पानी एब्जॉर्ब नहीं करती है। तो जो फर्स्ट क्लास ऑफ ब्रिक थी उसका कितना था एब्जर्वेशन, जो वो 20% था, सेकंड क्लास ब्रिक का 22% और थर्ड क्लास ब्रिक का 25%, ठीक है, याद रहेगा। फर्स्ट क्लास ब्रिक का 20%, सेकंड क्लास ब्रिक का 22%, थर्ड क्लास ऑफ ब्रिक का 25%, क्लियर। अब देखिए, अब हम आगे देखते हैं जामा ब्रिक के बारे में। तो brick are over burn with irregular shape, ठीक है, ये अधिक पकी होती है और इसका साइज, साइज जो होता है इस ब्रिक का इरेगुलर होता है, यानी कि रेगुलर नहीं होता है। Brick are dark bluish in colour, और जो इसका कलर होता है डार्क ब्लूइश होता है, मतलब डार्क ब्लू टाइप का होता है। चलिए आगे देखिए, standard size of brick are 19 centimetre, 9 centimetre, 4 centimetre और 19 सेंटीमीटर, 9 सेंटीमीटर और 9 सेंटीमीटर, ठीक है, स्टैंडर्ड साइज ऑफ ब्रिक है। सेकंड पॉइंट क्या है, स्पेसिफिक ग्रेविटी कितना होता है ब्रिक का, 2 होता है। Third point, number of brick required for 1 cubic metre of brick masonry are 550, मतलब कि 1 क्यूबिक मीटर आपको ईंट चिनाई करनी होगी तो उसमें 550 ईंट लगेंगे। कुछ स्पेशल ब्रिक है उसके बारे में देख लीजिए, जैसे है एक आपका स्क्वेंट ब्रिक, ठीक है। देखिए ये क्या होते हैं, this brick are used in construction of acute and obtuse squint quoins. Quoins मतलब कोनिया होता है, ठीक है, कोन। तो जो एक्विट एंगल और ऑब्ट्यूज एंगल बनाते हैं उन, उन कोनों पर हम इस वो ब्रिक क्या होते हैं, स्क्विंट ब्रिक कहलाते हैं, जो एक्विट और ऑब्ट्यूज एंगल बनाते हैं, ठीक है।
आगे देखिए, आगे हमारा पेविंग ब्रिक, तो इसमें क्या है, this brick are extensively used for street pavement, stable floors and garden walls E T C, ठीक है। जो पेविंग ब्रिक है उसका यूज़ कहाँ होता है, स्ट्रीट पेवमेंट में होता है, स्टेबल फ्लोर्स में होता है और गार्डन की दीवार में, ठीक है। आगे देखिए, थर्ड है हमारा राउंड ब्रिक, ठीक है। This brick are used for circular pillar. जो हमारा सर्कुलर पिलर होगा उस पिलर में हम क्या यूज़ करते हैं, राउंड ब्रिक का, ठीक है। आगे देखिए, आगे हमारा परफोरेटेड एंड होलो ब्रिक्स, ठीक है। अब देखिए, brick used for partition walls और panel wall in multi storey building, ठीक है। जो परफोरेटेड एंड होलो ब्रिक है उसका उपयोग, उसका यूज कहाँ करते हैं हम, पार्टीशन वॉल यानी कि विभाजक दीवार पे, ठीक है। जो दीवार दो तरह से विभाजित हो उस जगह हम परफोरेटेड एंड होलो ब्रिक्स का उपयोग करते हैं, ठीक है। या फिर हो आपका मल्टी स्टोर बिल्डिंग। नेक्स्ट है आपका रिफ्रैक्टरी ब्रिक, ठीक है। इसको हिंदी में कहते हैं अग्निसह ईंटें, ठीक है। A good refractory brick should have the capability of withstanding high temperature and low coefficient of expansion and contraction, ठीक है। इसका कहने का मतलब वह ईंट है जिसके पास क्षमता हो यानी कैपेबिलिटी हो withstanding of high temperature, उसके पास क्षमता हो सहने की अधिक से अधिक तापमान, हाई टेम्परेचर, ठीक है, वही हमारी अग्निसह ईंट कहलाती है। देखिए कुछ अग्निसह ईंटें यानी कि रिफ्रैक्टरी ब्रिक क्या है, पहला है आपका एसिड ब्रिक, दूसरा बेसिक ब्रिक, तीसरा न्यूट्रल ब्रिक, ठीक है। और वीडियो अच्छा लगे दोस्तों तो लाइक जरूर कीजिएगा और सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा, ठीक है। और इसका पीडीएफ चाहिए होगा तो वीडियो के लास्ट में बताऊंगा पीडीएफ आपको कैसे मिलेगा, ठीक है। तो देखिए एसिड ब्रिक में आपके मुख्य रूप से दो ब्रिक होते हैं, फायर ब्रिक और सिलिका ब्रिक, ठीक है। एसिड ब्रिक में आपका मुख्य रूप से कौन दो ब्रिक होते हैं, फायर ब्रिक और सिलिका ब्रिक। आपको हम याद कराते भी रहेंगे, ठीक है। तो कन्फ्यूजन होगा तो हम खुद बता देंगे, खुद क्लियर करा आपका क्लियर आपका करा देंगे, ठीक है। दूसरा है आपका बेसिक ब्रिक, इसमें आपका magnesite brick, dolomite brick and bauxite brick, तीन हुआ। बेसिक ब्रिक के अंदर कौन कौन हुआ, magnesite brick, dolomite brick and bauxite brick, ठीक है। थर्ड है आपका न्यूट्रल ब्रिक, तो न्यूट्रल ब्रिक में देखिए कौन है, क्रोम ब्रिक और क्रोम मैग्नेसाइट ब्रिक, ये आपका न्यूट्रल ब्रिक है। चलिए अब लाइम के बारे में देख लेते हैं, लाइम, ठीक है। तो देखिए लाइम में पहला पॉइंट है हमारा होता है क्विक लाइम आता है, ठीक है। तो क्विक लाइम क्या होता है, तो lime obtain after the calcination of pure limestone, तो ठीक है, जब प्योर लाइम स्टोन का जब कैल्सिनेशन करेंगे तो लाइम हमारा तैयार होगा। कैल्सिनेशन का मतलब होता है उसको टेम्परेचर पे हीट देना। प्योर लाइम स्टोन को प्योर लाइम स्टोन को टेम्परेचर पे हीट देंगे एक अधिक टेम्परेचर पर, तो क्या करेगा निर्माण, किसका निर्माण करेगा, लाइम का निर्माण करेगा, ठीक है। सेकंड पॉइंट है आपका स्लेक्ड लाइम या फिर उसको कहिए हाइड्रेटेड लाइम, तो form by the absorption of water by quick lime, ठीक है।
जब क्विक लाइम में हम क्या करेंगे, वाटर को एब्जॉर्ब कराएँगे, मतलब वाटर को ऐड करेंगे क्विक लाइम में, तो स्लेक्ड लाइम या हाइड्रेटेड लाइम का निर्माण होता है। और इसी का जो प्रोसेस होता है क्विक लाइम का वाटर से जो हम कंटेक्ट कराते हैं या फिर क्विक लाइम को वाटर एब्जॉर्ब कराते हैं, तो यही प्रोसेस को हम क्या कहते हैं, स्लेकिंग भी करते हैं, ठीक है। उसी प्रोसेस को हम स्लेकिंग कहते हैं। The process of chemical combination of quick lime with required quantity of water is known as slaking, इसी को हम स्लेकिंग भी कहते हैं। क्लियर? तो जान कंफ्यूजन होगा वहाँ आप क्लियर हो जाइएगा। आगे देखिए, नेक्स्ट है आपका फैट और लीच लाइम, ठीक है। तो फैट और रिच लाइम में क्या होता है, कैल्शियम ऑक्साइड की मात्रा पंचानवे परसेंट होता है, मुख्य रूप से ये मेन है आपका एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से, ठीक है। फैट और लीच लाइम में क्या होता है, आपका कैल्शियम ऑक्साइड की मात्रा पंचानवे परसेंट होती है। और जो फैट लाइम होता है ये सेट और हार्ड कब होता है, सिर्फ कार्बन डाइऑक्साइड के प्रेजेंस में, ठीक है। आगे देखिए, आगे है हमारा हाइड्रोलिक लाइम, ठीक है। आगे है फोर्थ नंबर हमारा हाइड्रोलिक लाइम। देखिए, lime which has a small quantity of silica, alumina and iron oxide which are in the chemical combination with calcium oxide, ठीक है। हाइड्रोलिक लाइम क्या होता है, तो वह लाइम होता है जब क्या होता है, सिलिका, अल्मुनिया और आयरन ऑक्साइड क्या करते हैं, तीनों मिलकर केमिकल कॉम्बिनेशन करते हैं किसके साथ, तीनों मिलकर केमिकल कॉम्बिनेशन करते हैं किसके साथ, कैल्शियम ऑक्साइड के साथ, यानी कि सी ओ, सी ए ओ के साथ केमिकल कॉम्बिनेशन करते हैं। तो हमारा क्या निर्माण करता है, हाइड्रोलिक हाइड्रोलिक लाइम का निर्माण करता है, ठीक है। अब देखिए हाइड्रोलिक लाइम होता है वो मुख्य रूप से तीन तरह के होते हैं। पहला है आपका feebly hydraulic, moderately hydraulic lime, तीसरा एमिनेंटली हाइड्रोलिक लाइम, ठीक है। क्लियर, इसका परसेंटेज है ये भी आता है, अभी पढ़ लीजिएगा आप। देखिए फिफ्थ पॉइंट है आपका पुअर और लीन लाइम, ठीक है। तो इसमें देखिए lime contain more than thirty percent of clay impurities in the form of silica, alumina and iron oxide. देखिए इसमें क्या बोल रहा है कि lime contain more than thirty percent of clay impurities, वह लाइम जिसमें क्या होता है तीस परसेंट क्ले इम्प्योरिटी होती है, तीस परसेंट क्ले इम्प्योरिटी होती है। और जो क्ले इम्प्योरिटी होती है मुख्य रूप से किसके फॉर्म में होती है, silica, alumina and iron oxide के फॉर्म में होती है। समझ में आया? देखिए फिर से बता दें, पुअर और लीन लाइम, ठीक है, वह लाइम जिसमें क्या होता है थर्टी परसेंट क्ले इम्प्योरिटी होती है, और जो क्ले इम्प्योरिटी होती है वो किसके फॉर्म में होती है, सिलिका, अल्मुनिया और आयरन ऑक्साइड के फॉर्म में होती है, ठीक है। I think clear हो गया। अब देखिए अब है हमारा सीमेंट, ठीक है। तो सीमेंट के बारे में आप अच्छी तरह से जानते हैं, ओवरऑल डिफिनेशन भी देख लीजिए। तो देखिए क्या कह रहा है, the word cement usually means Portland cement, ठीक है, used in civil engineering works which sets well under water, hardens quickly and attain strength, ठीक है। सीमेंट क्या है, cement usually means Portland cement, ये पोर्टलैंड सीमेंट है जिसका प्रयोग करते हैं हम सिविल इंजीनियरिंग के कार्यों में, जो क्या करता है, which sets well, अच्छी तरह सेट हो जाता है किसका, अंडर, जमीन के अंदर, अंडर सॉरी पानी के अंदर, अंडर वाटर हार्डेंस क्विकली, पानी के अंदर क्या होता है, हार्ड क्विक हो जाता, तुरंत जम जाता है, और क्या अटेन स्ट्रेंथ, स्ट्रेंथ को भी अच्छी तरह ज्ञान कर लेता है बहुत ही जल्दी सीमेंट, ठीक है।
तो various constituent of the Portland cement, तो जो पोर्टलैंड सीमेंट है मुख्य रूप से उसका जो कॉन्स्टिट्यूएंट है, मुख्य जो घटक है उनके क्या क्या हैं वो दिया गया है आपका। देखिए तो पहला है आपका इसमें लाइम, जो कि जिसकी मात्रा सबसे अधिक होती है सिक्सटी थ्री परसेंट। दूसरा है आपका सिलिका ट्वेंटी टू परसेंट, तीसरा है आपका अल्मुनिया छः परसेंट, चौथा है आपका आयरन ऑक्साइड तीन परसेंट, इसके बाद है मैग्नीशियम ऑक्साइड two point five percent, उसके बाद है सल्फर ट्राइऑक्साइड one point five percent, उसके बाद है लॉस ऑफ इग्निशन one point five percent, उसके बाद है अल्कालिस जीरो पॉइंट फाइव परसेंट, ठीक है। चलिए आगे देखिए, परेशान ना हो, क्वेश्चन भी होगा आपको। इसके बाद मैं वन लाइनर लाऊँगा, ठीक है, वन लाइनर होगा B M B C M E का कंबाइन, तो बने रहिए और आपको अच्छे तरीके से रिवीजन करा दूँगा, ठीक है। देखिए अब जो, जो हमारा लाइम सिलिका और आयरन ऑक्साइड था, जो लाइम सिलिका आयरन ऑक्साइड जो था किसमें, पोर्टलैंड सीमेंट में था, उसका क्या काम था, तो क्या करता था, gives strength to cement, cement को क्या करता है, स्ट्रेंथ देता है। कौन कौन, लाइम सिलिका, लाइम सिलिका और आयरन ऑक्साइड सीमेंट को स्ट्रेंथ देता है। जबकि अल्मुनिया क्या करता है, quick give gives quick setting properly, मतलब गिव्स क्विक सेटिंग प्रॉपर प्रॉपर्टी, वो क्या करता है, सीमेंट को प्रॉपर्टी प्रोवाइड करता है। कौन सा प्रॉपर्टी, क्विक सेटिंग की प्रॉपर्टी प्रोवाइड करता है अल्मुनिया, जल्दी से जमने का क्विक सेटिंग प्रॉपर्टी प्रोवाइड करता है सीमेंट को। अब देखिए सीमेंट जो होता है उसका हम टेस्टिंग करते हैं, तो तीन तरह से मुख्य रूप से टेस्टिंग होता है इसका। फाइनेस्ट टेस्ट, यानी कि हिंदी में कहते हैं इसको सूक्ष्मता परीक्षण, ठीक है, ठीक है, फाइनेस्ट टेस्ट। दूसरा आपका होता है, दूसरा होता है आपका कंसिस्टेंसी टेस्ट, अब हिंदी में मुझे याद नहीं आ रहा क्या होता है। तीसरा है साउंडनेस टेस्ट, यानी कि निर्दोषिता परीक्षण। और चौथा है आपका टेंसाइल स्ट्रेंथ टेस्ट, पांचवा है आपका कंप्रेसिव स्ट्रेंथ टेस्ट। लेकिन मुख्य रूप से आपका तीन सबसे ज़्यादा क्वेश्चन उठाता है फाइनेस्ट टेस्ट से, कंसिस्टेंसी टेस्ट से और साउंडनेस टेस्ट से, ठीक है। तो पहला देखिए फाइनेस्ट टेस्ट है, ठीक है। इसमें क्या कह रहा है, the test to check the proper grinding of cement. अब देखिए इस टेस्ट को हम इसलिए करते हैं, यह ज्ञात करने के लिए टेस्ट करते हैं कि सीमेंट की पिसाई दर क्या है, ग्राइंडिंग ऑफ सीमेंट कितना पिसा हुआ है, ठीक है, अच्छी तरह से पिसा हुआ है कि नहीं पिसा हुआ है, इस फाइनेस्ट टेस्ट में हम ज्ञात करते हैं। The fineness of cement is tested by either sieve method और एयर परमिएबिलिटी मेथड। देखिए जो फाइनेस्ट टेस्ट करते हैं वो दो मेथड से करते हैं मुख्य रूप से, पहला है सीव मेथड और दूसरा एयर परमिएबिलिटी मेथड, ठीक है। अब देखिए क्या होता है, जब percentage, percentage of residue left after sieving good Portland cement in 90 micron I S sieve should not exceed 10%। इसका मतलब ये हुआ कि जब हम फाइनेस्ट टेस्ट करते हैं तो सीमेंट को जब हम 90 माइक्रोन चलनी से जब चलते हैं तो जो चलने के ऊपर जो होता है अवशेष वो 10% से अधिक नहीं हो, ठीक है, तभी सही है हमारा।
आगे देखिए, आगे हमारा कौन सा टेस्ट है, आगे है हमारा कंसिस्टेंसी टेस्ट। अब देखिए इस टेस्ट में क्या करते हैं, this test to determine the percentage of water required for preparing cement paste. अब इस टेस्ट में यह ज्ञात करते हैं कि पानी की कितनी मात्रा हम क्या करें सीमेंट पेस्ट में दें, मतलब सीमेंट में कितनी मात्रा हम दें ऑफ स्टैंडर्ड कंसिस्टेंसी के लिए, ठीक है। अब स्टैंडर्ड कंसिस्टेंसी के लिए सीमेंट में हम पानी की मात्रा कितनी देनी चाहिए, ठीक है, वो ज्ञात करने हम के लिए हम कंसिस्टेंसी टेस्ट करते हैं। और ये विकाट एपर्टस के द्वारा मुख्य रूप से किया जाता है हमारा कौन सा टेस्ट, कंसिस्टेंसी टेस्ट, ठीक है। This test is performed with the help of Vicat apparatus, V C याद रहेगा क्वेश्चन में, वी सी, वी से कंसिस्टेंसी, सी से विकाट एपर्टस, कंफ्यूजन होता है। और वो, वो फाइनेस टेस्ट का आपका क्या हुआ, देखिए फाइन, फाइन समझ में आ रहा, फाइन, फाइन से फाइननेस और सीव, सीव भी छोटा लग रहा, फाइन भी छोटा लग रहा, और एयर पार्टिकल खुद छोटा है, तो एक से कनेक्ट है। तो फाइनेस टेस्ट हम करते हैं किससे, सीव मेथड से, एयर परमिटिविटी मेथड से, कंफ्यूजन यहाँ नहीं हुआ। और दूसरा कंसिस्टेंसी विकाट एपरेटस से, तो यहाँ भी कंफ्यूजन नहीं होगा। अब देखिए कुछ पॉइंट है आपका, जैसे कि जो इनिशियल सेटिंग टाइम है ordinary and rapid hardening cement का should not be less than thirty minute, ठीक है, तीस मिनट से कम नहीं होता है इनिशियल सेटिंग टाइम किसका, ऑर्डिनरी और रैपिड हार्डनिंग सीमेंट का। सेकंड पॉइंट क्या है, final setting time of ordinary and rapid hardening cement should not be more than ten hour. जो इनिशियल सेटिंग टाइम था इसका थर्टी मिनट था और फाइनल सेटिंग टाइम था टेन आवर्स का, किसका, तो ऑर्डिनरी पोर्टलैंड सीमेंट का और रैपिड हार्डनिंग सीमेंट का। कुछ और सीमेंट है उसके बारे में मैं जब वन लाइन, वन लाइनर लेकर आऊँगा तो उसमें जो हाई एल्युमिनियम सीमेंट है या फिर जो अदर सीमेंट है उसके बारे में मैं अच्छे से बताऊँगा, ठीक है। तो सो परेशान ना होइएगा, सारे सीमेंट क्लियर करा दूँगा। आगे देखिए थर्ड पॉइंट क्या था, the normal consistency of Portland cement is about twenty five percent, ठीक है। जो नॉर्मल कंसिस्टेंसी होता है पोर्टलैंड सीमेंट का ये लगभग पच्चीस परसेंट होता है। तो देखिए दो टेस्ट हमने पढ़ लिया टेस्टिंग ऑफ पोर्टलैंड सीमेंट के बारे में, पहला फाइनेस टेस्ट पढ़ लिए, दूसरा हम कंसिस्टेंसी टेस्ट के बारे में पढ़ लिए, थर्ड है अब, अब मेरा आया साउंडनेस टेस्ट, इसको हिंदी में कहते हैं निर्दोषिता परीक्षण। तो इस परीक्षण में क्या करते हैं, to detect the presence of uncombined lime and, and magnesia in cement causes the expansion of cement, ठीक है। अब इसमें क्या बोल रहा है, to detect the presence of uncombined lime, ठीक है। इसमें हम चेक करते हैं कि अनकम्बाइंड लाइम कितनी है और मैग्नीशिया कितनी है सीमेंट में, ठीक है। सीमेंट में मैग्नीशिया कितनी है और मुक्त चूना कितना है, यह ज्ञात करते हैं हम साउंडनेस टेस्ट यानी कि निर्दोषिता परीक्षण करके हम मैग्नीशिया और मुक्त चूना की मात्रा ज्ञात करते हैं, ठीक है।
ये क्या करता है, एक्सपेंशन ऑफ सीमेंट करता है, यानी कि सीमेंट को क्या फैलाता है ये दोनों। अब देखिए soundness of cement is tested by Le Chatelier उपकरण, ठीक है, यानी कि ली चैटेलियर अपरेटस, ठीक है। अब देखिए साउंडनेस और ली चैटेलियर, ठीक है, यूज करते हैं ना कि दिमाग, दिमाग यूज कर दिया ना, तो दिमाग को यूज कीजिए। और साउंडनेस टेस्ट किसके द्वारा करते हैं, ली चैटेलियर अपरेटस से, ठीक है। तो क्लियर हुआ तीनों आपका। आगे देखिए फोर्थ है आपका टेंसाइल स्ट्रेंथ टेस्ट। देखिए इसमें क्या है, डिटरमाइन स्ट्रेंथ ऑफ सीमेंट, इसमें सीमेंट क्या स्ट्रेंथ को डिफाइंड, सॉरी सीमेंट का स्ट्रेंथ को डिटरमाइन करते हैं, ठीक है। Test done on standard briquette, ठीक है। और जो ये टेस्ट है जो हम करते हैं किस पे करते हैं, स्टैंडर्ड, स्टैंडर्ड ब्रिक्वेट पे करते हैं। और स्टैंडर्ड ब्रिक्वेट होता है किससे बना होता है, पोर्टलैंड सीमेंट का और स्टैंडर्ड सैंड मोटार का बना होता है, ठीक है। जो ब्रिक्वेट होता है किसका बना होता है, पोर्टलैंड सीमेंट और standard cement sorry standard sand mortar का बना होता है एक तीन के अनुपात में। उसी पे हम टेंसाइल स्ट्रेंथ टेस्ट करते हैं। और जो एवरेज टेंसाइल स्ट्रेंथ होता है वो तीन और सेवन दिन का, तीन और सात दिन का अलग अलग होता है, ठीक है। तो तीन दिन का होता है आपका two N per M M square और सेवन डे का होता है two point five N per M M square, ठीक है। तीन दिन का ये होगा और सात दिन का ये होगा, एवरेज टेंसाइल स्ट्रेंथ है, ठीक है। अब देखिए आगे है हमारा कंप्रेसिव स्ट्रेंथ, ठीक है। तो देखिए फिफ्थ नंबर हमारा कंप्रेसिव स्ट्रेंथ, ये किसका चल रहा है अभी, टेस्टिंग चल रहा है पोर्टलैंड सीमेंट का। अब देखिए test carried on standard cube, अब ये जो कंप्रेसिव स्ट्रेंथ टेस्ट है वो हम किस पे करते हैं, क्यूब पे करते हैं। और क्यूब किसका बना होता है, वही चीज़ का बना होता है, पोर्टलैंड सीमेंट का और स्टैंडर्ड सैंड मोटार का, ठीक है। स्टैंडर्ड क्यूब बना होता है एक तीन के अनुपात में। इससे क्या करते हैं, to determine the compressive strength of cement, cement का संपीड़न सामर्थ्य ज्ञात करते हैं। अब देखिए अकॉर्डिंग टू I S यानी कि इंडियन स्टैंडर्ड के अनुसार average compressive strength of three cubes should not be less than 11.5 newton per mm square and 17.5 newton per mm square after 3 and 7 days rest of curing, ठीक है। अब कहने का मतलब जो कंप्रेसिंग, जो एवरेज कंप्रेसिंग स्ट्रेंथ था I S यानी कि एक और इंडियन स्टैंडर्ड के अनुसार तीन क्यूब का, ठीक है। तो देखिए 11.5 था किसका, सात दिन, तीन दिन का, ठीक है। 11.5 था आपका तीन दिन का और 17.5 था सात दिन का, ठीक है। कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए। 11.5 था तीन दिन के लिए और 17.5 था सात दिन के लिए तराई का, ठीक है, ऑफ क्यूरिंग यानी कि तराई का, ठीक है, क्लियर। अब देखिए अब हमारा नेक्स्ट पॉइंट है मोटार।
चलिए दोस्तों, तो आगे देखिए मोटार एंड कंक्रीट के बारे में, ठीक है। तो मोटार एंड कंक्रीट में देखिए, तो mortar is a paste made by mixing lime, सुर्खी एंड वाटर, ठीक है। जो मोटार होता है ये पेस्ट होता है जो बनता है लाइम सुर्खी, लाइम सुर्खी वाटर से, या फिर लाइम सैंड एंड वाटर से, या सीमेंट सैंड एंड वाटर से, ठीक है। तीनों अलग अलग है। लाइम सुर्खी एंड वाटर से आप मोटार बना लीजिए, या फिर लाइम सैंड एंड वाटर से बना लीजिए, या फिर सीमेंट सैंड एंड वाटर से बना लीजिए, ठीक है। इसको मिक्स करके जो पेस्ट बनाते हैं वही हमारा मोटार कहलाता है, ठीक है। आगे देखिए, the lime and cement are the building material, ठीक है। जो लाइम और सीमेंट है ये क्या है, ये बिल्डिंग मटेरियल है, ठीक है। और सैंड एंड सुर्खी, तो ये क्या करते हैं, सैंड और सुर्खी क्या करते हैं, तो ये करते हैं प्रिवेंट श्रिंकेज इन सेटिंग, ठीक है। ये संकुचन करते हैं, ठीक है, संकुचन से बचाते हैं। जब सेटिंग होता है तो उसमें संकुचन को रोकते हैं, कौन, सैंड एंड सुर्खी। और क्या करते हैं, प्रिवेंट क्रैक इन सेटिंग, जो सीमेंट सेटिंग होता है उसमें क्रैक को, क्रैक होने से बचाते हैं। और थर्ड क्या है, give strength to the mortar, ठीक है, और मोटार में स्ट्रेंथ देते हैं। तो सैंड और सुर्खी का बहुत गुण है, क्या, पहला आपको श्रिंकेज से बता, बचाता है, दूसरा क्रैक से बचाता है, और स्ट्रेंथ भी देता है मोटार को, ठीक है। तीनों प्रॉपर्टी है आपका सैंड एंड सुर्खी का। आगे देखिए, mortar used in the concrete is called matrix. तो जो मो-, the mortar used in concrete, मतलब कि जो मोटार को हम कंक्रीट में यूज करते हैं उसको क्या कहा जाता है, मैट्रिक्स कहा जाता है, ठीक है। आगे देखिए, the workability and durability of cement concrete is usually improved by increasing the quantity of cement, ठीक है। तो देखिए जो वर्केबिलिटी है और ड्यूरेबिलिटी है सीमेंट कंक्रीट का, ये इम्प्रूव करता है कब, increasing the quantity of cement, मतलब सीमेंट की मात्रा को हम बढ़ा देंगे तो उसके वर्केबिलिटी और ड्यूरेबिलिटी भी क्या करेगा, इम्प्रूव हो जाएगा। वर्केबिलिटी का मतलब होता है सुकार्यता, ठीक है। सेकेंड पॉइंट क्या है, the maximum water cement ratio for durable concrete is 0.8, ठीक है। जो मैक्सिमम वाटर सीमेंट रेशियो है ड्यूरेबल कंक्रीट का वो 0.8 है। आगे पॉइंट देख लिए, मुख्य मुख्य पॉइंट है। नेक्स्ट पॉइंट क्या है, the density, The density of the density of concrete increase with the increase in size of aggregate, ठीक है। The density of concrete increase मतलब जो कंक्रीट का है डेंसिटी वो इंक्रीज करेगा, मतलब घनत्व जो कंक्रीट का है इंक्रीज करेगा कब, with the increase in size of aggregate. जो मिलावे का साइज को हम इंक्रीज कर देंगे तो कंक्रीट का डेंसिटी भी इंक्रीज करेगा, ठीक है। यानी कि density of concrete is directly proportional to the size of concrete. Next क्या है, the shrinkage of ordinary concrete is about 0.3 to 0.6 M M per metre, ठीक है। क्या shrinkage of ordinary concrete is about, जो कंक्रीट का संकुचन होता है वो लगभग कितना होता है, 0.3 से लेकर 0.6 एम एम पर मीटर तक, ठीक है। आगे देखिए, the coefficient of linear expansion of concrete is almost the same as that of steel, ठीक है। जो कोफिशिएंट ऑफ लीनियर एक्सपेंशन होगा कंक्रीट का, ये लगभग सेम होता है किसके, स्टील के, ठीक है। अब देखिए, अब टिम्बर आ गया, ठीक है। तो ये हमारा टिम्बर है, तो पहले डिफिनेशन को देख लेते हैं, उसके बाद इसमें एक्सप्लेन करेंगे। तो देखिए इसमें पिथ है, it is the inner most central portion और कोर ऑफ द ट्री, ठीक है। तो इसमें देखिए इनर मोस्ट सेंट्रल पोर्शन और कोर ऑफ द ट्री कौन है, पिथ आपका ये है पिथ, ठीक है। ये आपका, ये आपका पॉइंट जो होगा ये पिथ है। नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट क्या है, एनुअल रिंग, ठीक है। These are the concentric circle और rings of woody fibre around the pith, ठीक है, ठीक है। These are the concentric circle और ring of woody fibre around the pith. तो concentric circle around the pith ये हमारा क्या कहलाता है, एनुअल रिंग। तो एनुअल रिंग यही है हमारा जो वार्षिक वाला हिंदी में कहते हैं, जो ये सर्कल सर्कल जो बना हुआ है ना, ये, ये हर साल बढ़ते रहता है, ईयर बाय ईयर ये इंक्रीज करते रहता है। इसी को हम गिन कर पेड़ों की उम्र को ज्ञात करते हैं, पेड़ की कितना उम्र हुआ है ये भी हम रिंग से ही ज्ञात करते हैं, ठीक है। तो आगे देखिए, आगे हमारा heartwood, it consist of the inner annual ring around the pith, ठीक है। अब देखिए inner annual, annual ring around the pith, जो एनुअल रिंग तो था आपका, जो कंसेंट्रिक सर्कल था वो इनर रिंग, सॉरी वो एनुअल रिंग हो गया, लेकिन इसमें बोला कि हार्टवुड, तो inner annual ring around the pith, मतलब जो पीथ के पीथ है उसको घेरे हुए जो एनुअल रिंग है, ठीक है, ये जो एनुअल रिंग है पीथ को घेरे हुए, ठीक है, ये हमारा क्या कहलाता है, ये हमारा हार्टवुड कहलाता है, ठीक है।
और जो सेप वुड होता है ये आपका, चलिए आगे बताया जाएगा सेप वुड। देखिए हार्ट वुड हो गया, अब देखिए सेप वुड है। It consist of the outer annual ring between the heartwood and the cambium layer, ठीक है। हार्टवुड से लेकर कैम्बियम लेयर के जो बीच है वही आपका सेपवुड कहलाता है, हार्टवुड से लेकर कैम्बियम लेयर, ठीक है। तो जो वह एनुअल रिंग जो हार्टवुड से लेकर, यानी कि मान लीजिए यहाँ हार्टवुड का हो गया ख़त्म, तो हार्टवुड से लेकर कैम्बियम लेयर है ना, कैम्बियम लेयर यहाँ तक, ये कैम्बियम लेयर यहाँ से जो ये जो लकड़ियाँ हैं आपकी ये, ठीक है, ये जो लकड़ी है आपकी कैम्बियम से लेकर कहाँ तक, ये हार्टवुड तक, यानी कि यहाँ तक लेकर, ये आपकी जो लकड़ी है ये आपका क्या है, सेपवुड है, ठीक है, ये आपका सेपवुड है, ठीक है। और इसके अंदर का ये था आपका, ये आपका हार्टवुड था, ठीक है। I think clear हो जाना चाहिए। ये आपका था, ये आपका हार्टवुड था, ठीक है, ये हार्टवुड था, ये आपका सेपवुड है, ठीक है। अब cambium layer, it is a thin layer just below the bark and not converted to sap wood yet, ठीक है। अब देखिए कैम्बियम लेयर क्या है, it is a thin layer just below the bark, ठीक है, जस्ट बिलो द बार्क, जो ये बार्क है आपका, ये उसके ठीक नीचे जो है परत होती है, ये वाली, ये वाली परत, ये हमारी कैम्बियम लेयर कहलाती है, ठीक है, यही कैम्बियम लेयर, ठीक है। लेकिन does not convert to sapwood, ये हमारी सेपवुड में कन्वर्ट नहीं होती है, ये क्या कहलाती है, कैम्बियम लेयर, ठीक है। अब क्या है, लास्ट है आपका मेडुलरी रे, ठीक है। These are the radial fibre extending from the pith to cambium layer, ठीक है। अब देखिए पिथ से लेकर कैम्बियर, कैम्बियम लेयर है ना, यहाँ तक जो रेडियल फाइबर जो होता है, ये फाइबर की तरह होता है, रेशा रेशा की तरह होती है, यही फाइबर हमारा मेडुलरी रे कहलाती है, ठीक है। रेसे रेसे की तरह होती है, पतली पतली। कहाँ तक होती है, कैम्बियर लेयर तक होती है। कहाँ से होती है, पिथ से लेकर कैम्बियम लेयर तक, जो रेशा रेशा टाइप का निकला होता है पिथ से लेकर कैम्बियम लेयर तक, वही हमारी मेडुलरी रे कहलाती है, ठीक है, क्लियर। आगे देखिए inner bark, इनर बार्क हो गया आपका वही अंदर की ओर जो बार्क है, ठीक है, इनर स्किन और layer covering the cambium layer, ठीक है, कैम्बियम लेयर को जो जो कवर किए हुए है इनर बार्क जो अंदर की तरफ है। बार्क का मतलब कितना क्या होता है, बार्क का मतलब जो पेड़ का वो छिलका होता है ना, बाहरी सरफेस, वही बार्क कहलाता है। तो इनर बार्क और आउटर बार्क, ठीक है, चलिए देख लीजिए, यही आपका हो गया इनर बार्क, ठीक है, और ये आपका हो गया आउटर बार्क, ठीक है, क्लियर। अब देखिए सीजनिंग ऑफ टिम्बर के बारे में पढ़ लीजिए, सीजनिंग ऑफ टिम्बर, ठीक है, तो क्या होता है, the process of drying timber और रिमूविंग मॉइस्चर और sap present in a freshly felled tree is called seasoning of timber. मतलब कि जो पेड़ को काटते हैं तो काटने के समय उसमें बहुत सारे मॉइस्चर होते हैं, नमी होते हैं, पानी की मात्रा होती है, ठीक है, वाटर कंटेंट होता है, जलांश होता है, मतलब कि नमी होता है, तो भारी भी होता है, और अभी उसको फ़िलहाल हम कोई भी यूज़ नहीं कर सकते हैं ट्री को, तो उसी को हम क्या कर रहे हैं, सीजनिंग करते हैं। सीजनिंग करने से क्या होता है, उसका वेट हल्का हो जाता है, उसमें जो वाटर होते हैं वो ख़त्म हो जाते हैं, पूरी तरह से सूख जाता है, और सूखने से ये होता है कि वो बाद में फिर अपना शेप ना बदलेगा, ठीक है। लेकिन सूखने से पहले वो किसी आकार में, सूखने के बाद और सूखने के पहले परिवर्तन करता है, ठीक है। तो कुल मिलाकर सीजनिंग इसीलिए किया जाता है कि ताकि एक बार सीजनिंग हो जाए तो उसके बाद लकड़ी जो है वो शेप परिवर्तन ना करे, ठीक है। तो दो तरह के सीजनिंग मुख्य रूप से होते हैं, नेचुरल और आर्टिफिशियल। नेचुरल को कहते हैं एयर सीजनिंग और आर्टिफिशियल को कहते हैं किल्न सीजनिंग, ठीक है। आगे देखिए जो नेचुरल, जो नेचुरल सीजनिंग होता है जिसे हम एयर सीजनिंग कहते हैं, इसमें क्या होता है, this method of seasoning the wood is simple and cheap, ठीक है, but it is very low, ठीक है। This method of seasoning the wood is simple and cheap, यह कब करते हैं जब लकड़ी क्या हो, सिम साधारण हो और सस्ती हो, ठीक है, बट is very slow, लेकिन वो बहुत स्लो प्रोसेस है natural seasoning. It requires about साठ से नब्बे दिन फॉर सॉफ्ट वुड, ठीक है, इसको चाहिए कम से कम साठ से नब्बे दिन, ठीक है, सॉफ्ट वुड के लिए, ठीक है। आगे देखिए, और नेचुरल सीजनिंग का मतलब हुआ कि आप एटमॉस्फेयर पर रख दीजिए, एटमॉस्फेयर के अकॉर्डिंग छोड़ दीजिए उसको, खुले एटमॉस्फेयर में, नेचुरल द्वारा वो सीजनिंग हो, एयर के द्वारा हो, नेचुरल प्रोसेस है, इसमें कुछ नहीं करना है, नेचुरली हो हवा के द्वारा। सेकंड है आपका आर्टिफिशियल सीजनिंग और किल्न सीजनिंग। इसमें क्या होता है, it is the quickest method of wood seasoning, ये क्विक मेथड है, ठीक है, and keeps the moisture content under control, इसमें मॉइस्चर तुरंत कंट्रोल में हो जाता है, अंडर कंट्रोल हो जाता है। It takes four to five day under normal condition, मतलब कंडीशन अगर नॉर्मल हो तो चार से पाँच दिन में ये हो जाता है आपका।
अब देखिए डिफेक्ट्स ऑफ टिम्बर, ठीक है, तो पहला है डिफेक्ट आपका हार्ट सेक, ठीक है, ये टिम्बर के डिफेक्ट हैं। तो इसमें क्या होता है, this defect usually occur in over mature tree and is cause due to shrinkage of the heartwood, ठीक है। ये डिफेक्ट कब होता है, this defect of this defect usually occurs in over mature tree, जब ट्री जो होता है ओवर मैच्योर हो जाता है, and is cause due to the shrinkage of the heartwood. अभी बताया था इससे पहले हार्टवुड, ठीक है, जो, जो पिथ को चारों ओर से जो एनुअल रिंग घेरे हुए होता है, यही हमारा हार्टवुड कहता है, कहलाता है। यही हार्टवुड क्या हो जाए, जब इसमें सिकुड़न होने लगेगी तभी हमारा हार्ट सेक डिजीज होने लगेगा टिम्बर को, ठीक है। नेक्स्ट देखिए सेकंड हमारा स्टार सेक, ठीक है। अब इसमें क्या होता है, this defect is mostly by severe frost और severe heat of the sun, मतलब कि ये जो स्टार सेक होते हैं ये, ये डिफेक्ट होता है मोस्टली बाय जोरदार फ्रोस्ट। सेवर का मतलब जोरदार, बहुत तेज, फ्रोस्ट मतलब कि कोहरा हुआ, आंधी हुआ, ठीक है, कुहासा हुआ, ठीक है, यही सब फ्रोस्ट कहलाता है। और by several heat of sun, धूप जो अधिक तेज लगे, पृथ्वी पर जो धूप पहुंचती है ना, सूर्य के द्वारा जो पृथ्वी पर धूप पहुंचती है सनलाइट, तो वह जब बहुत ही तेज हो तो जो क्या होता है पेड़ों पर क्या होता है, ये डिफेक्ट हो सकता है, ठीक है, सेवरल हीट यानी कि जोरदार हीट हो तो, ठीक है। It is mostly confined to sapwood, ठीक है। आगे देखिए कप, कप सेक और रिंग सेक, ठीक है, ये डिफेक्ट है। इसमें क्या होता है, this defect is caused by strong wind. देखिए अब ये डिफेक्ट स्ट्रॉन्ग विंड, बहुत तेज से जब विंड बहेगी यानी कि हवा आएगी, आंधी आएगी, तब ये डिफेक्ट होता है, ठीक है। और किससे होता है, और एक्सेसिव फ्रोस्ट, वही फ्रोस्ट आपको बताए थे, वही frost which affect the moisture present in the tree when it is still young. आगे है नोट, ठीक है, defect caused by the root of small branches of tree which is embedded in the system with the formation of circular ring at right angle to those of the stem. देखिए नोट का मतलब गांठ, कभी कभी देखिए पेड़ पे गांठ पड़ जाती है, एनुअल रिंग जो होता है उसका ग्रोथ रुक जाता है, उस पर गांठें पड़ जाती हैं, श्रिंकेज होता है एनुअल रिंग में, ठीक है। तो उसमें से क्या होता है, उसमें से आपका जो गांठें पड़ जाती है उसके बाद उस जगह से जो ब्रांच है वो निकलता ही नहीं है, गांठें पड़ जाती हैं पेड़ पे, वही हमारा नोट कहलाता है। पेड़ है तो यहाँ पे ब्रांच निकला है तो मान लीजिए किसी कारण से कट गया, तो कटने के बाद क्या होता है वहाँ पे इस टाइप का गांठ बन जाती है, वही हमारा नोट कहलाता है। चलिए आगे देखिए, फॉक्सिनेशन, अब देखिए इसमें क्या होता है, this defect is caused due to the over maturity and unventilated storage of the wood during its transit, ठीक है। अब देखिए फॉक्सिनेशन ये जो डिफेक्ट है ये क्यों होता है, ओवर, ओवर मैच्योरिटी के कारण, और दूसरा अनवेंटिलेटेड स्टोरेज मतलब कि वातायन, उसमें जो एयर जो होता है, एयर अच्छा, अच्छी तरीके से वेंटिलेशन ना हो, एयर ना पहुँचे, सनलाइट ना पहुँचे, तो क्या होता है, फॉक्सिनेशन वाला प्रॉब्लम हो सकता है, ठीक है। अगला है सिक्स्थ आपका हनी कम्बिंग, ठीक है। देखिए defect caused by during seasoning of timber, ठीक है, सीजनिंग ऑफ टिम्बर के कारण ये डिफेक्ट होता है हनी कम्बिंग। आगे देखिए dry root, defect caused by fungus, ठीक है। ड्राई रूट होता है जो रूट को, जो ड्राई रूट होता है ये ट्री को अगर हो जाएगा तो ये फंगस के कारण होता है, और इसमें अगर वो पेड़ का जो टहनी हो चाहे किसी भी पार्ट पे जब ड्राई रूट वाली समस्या हो जाती है तो वो ड्राई रूट का मतलब वहाँ से मॉइस्चर ख़त्म हो जाता है, वो पाउडर की तरह हो जाता है, वो जगह पाउडर की जगह पाउडर की तरह होके टूट कर बिखर कर धूल में मिल जाता है, ठीक है। आप लोग देखे होंगे कभी-कभी लकड़ी का किसी कोई हिस्सा पाउडर की तरह पीसने पर हो जाता है, वो ड्राई रूट के कारण होता है, फंगस के कारण, ठीक है। आगे देखिए wet root, defect is caused by alternating drying and weather, weather caused by alternating drying and wetting of the timber, मतलब कि एक बार ठंडे हो जाए एक बार गर्म हो जाए, ठीक है। अल्टरनेटिंग ड्राइंग एंड वेटिंग मतलब कि कभी सूख जाए कभी गीली हो जाए, ठीक है, अचानक सूख जाए फिर गीली हो जाए, ऐसा कंडीशन होने लगा टिम्बर के साथ तो हमारा वेट रूट कहलाता है, ठीक है। इसमें क्या होता है, जो सेल होते हैं वो सेल क्या होते हैं, ठंडा गर्म कीजिएगा तो बैक्टीरिया होता है ना, उसी तरह सेल भी होता है। तो अचानक ठंडा हो फिर गर्म हो, यानी कि ड्राइंग हो सूख जाए, फिर वेल्ट वेटिंग हो यानी गीला हो जाए, तो उससे क्या होगा, वो सेल होते हैं वो ख़त्म हो जाते हैं, डिकम्पोज हो जाते हैं, मर जाते हैं। आगे देखिए अब नेक्स्ट दोस्तों हमारा टॉपिक है पेंट, जिसके बारे में हम लोग कल पढ़ेंगे, ठीक है। और दोस्तों अगर पीडीएफ चाहिए होगा तो मैंने आपको पहले, पहले वीडियो में बताया था कि आप इस नंबर पे हमारे मैसेज कीजिए seven nine seven nine zero five eight five eight eight zero seven, इस नंबर पे मैसेज कीजिए, मैं आपको पीडीएफ सेंड कर दूंगा, लेकिन आपको पे करना होगा वन नाइन्टी नाइन रुपीज़, ठीक है। और मैं सिविल इंजीनियरिंग के सारे पीडीएफ आपको भेज दूंगा, ठीक है। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, धन्यवाद।